धौलपुर और मुरैना के अपराधी आगरा में वारदात को अंजाम देते हैं। लगातार आगरा पुलिस धौलपुर मुरैना के अपराधियों को पकड़ रही है। एक बार फिर मुरैना के दो अपराधी पकड़े गए हैं। पकड़ में आए अपराधियों ने कई वारदातों को अंजाम दिया था।
राहुल उर्फ बंटी उर्फ गूंगा और मनोज दोनों ही मध्य प्रदेश मुरैना के रहने वाले। दोनों छात्रों को थाना जैतपुर पुलिस, एस ओ जी की टीम और सर्विलांस की टीम ने गिरफ्तार किया। ऐसा बताया गया है ये बेहद शातिर किस्म के अपराधी हैं। इनके द्वारा कई वारदातों को अंजाम दिया गया था। इनके अन्य साथी भी हैं। ये अपने अन्य साथियों के साथ मिलकर वारदातों को अंजाम देते थे।
थाना जैतपुर पुलिस सर्विलांस टीम और एस ओ जी के द्वारा एक संयुक्त ऑपरेशन किया गया था, जिसमें दो अभियुक्तों को गिरफ्तार किया गया है। इन दोनों अभियुक्तों पर चोरी के कई मुकदमे पंजीकृत हैं। दोनों अभियुक्त दौरानी एक जगह है जनपद मुरैना में, वहाँ के रहने वाले हैं। इन्होंने छह घटनाएं कबूल की हैं। चार घटनाएं हैं जैतपुर की, एक घटना शमशाबाद की है, एक पिनाहट की है।
पकड़ में आए आरोपियों के कब्जे से नकदी बरामद की गई है, सोने चांदी के जेवर बरामद किए गए हैं। इसके अलावा वारदात में प्रयोग की जाने वाली स्विफ्ट कार भी बरामद की गई है।
इनसे बरामदगी जो हुई है वो है पाँच अदद अंगूठी पीली धातु, नौ जोड़ी पायल सफ़ेद धातु, पाँच जोड़ी बिछुआ सफ़ेद धातु, दो कड़े बच्चों के सफ़ेद धातु और पचास हज़ार, एक अदद स्विफ्ट गाड़ी।
ऐसा बताया गया है इन आरोपियों की एक टोली है, दो पकड़े गए हैं, आधा दर्जन लोग और सामने आए जिनकी तलाश में पुलिस जुटी हुई है। तलाश के लिए टीमें बनाई गई हैं।
ये ग्रुप में चलते हैं, स्विफ्ट गाड़ी का इस्तेमाल करते हैं। स्विफ्ट गाड़ी के ज़रिए ये जनपद मुरैना से चलते हैं एक साथ में और यहाँ आकर वारदात करते हैं। ये उन मकानों को चिन्हित करते हैं जो या तो खाली रहते हो या उनमें कोई बुज़ुर्ग व्यक्ति रहते हो और आ, अपने साथियों की मदद से ऊपर चढ़ते हैं, ऊपर के रास्ते से दाखिल होते हैं। जी आ, इनके छः साथी और हैं जो अभी फरार चल रहे हैं, जिनके लिए हमने टीमें बना रखी है, दबिश दी जा रही है। उनकी भी जल्दी गिरफ्तारी की जाएगी और बरामदगी की जाएगी।
धौलपुर और मुरैना के अपराधी आगरा आते हैं, वारदात को अंजाम देकर रफू चक्कर हो जाते हैं। मुसीबत जनता की बढ़ जाती है और पुलिस की भी परेशानियां बढ़ जाती हैं। कई अपराधी धौलपुर मुरैना के पुलिस जेल भेज चुकी है। धौलपुर और मुरैना के अपराधी आगरा आते हैं, वारदात को अंजाम देते हैं और मुरैना धौलपुर भाग जाते हैं। कई अपराधी धौलपुर और मुरैना के पकड़े जा चुके हैं। आगरा के अपराधियों से भी इनकी साठगांठ रहती है। यही वजह है कि आसानी से वारदात को अंजाम देकर निकल जाते हैं। पुलिस लगातार धौलपुर और मुरैना के अपराधियों को पकड़ रही है, उन पर शिकंजा कसा जा रहा है।
सवाल ये उठता है कि जिस तरीके से धौलपुर और मुरैना के अपराधी आगरा में वारदात को अंजाम देकर आसानी से निकल जाते हैं, धौलपुर और मुरैना की पुलिस उन्हें पकड़ क्यों नहीं पाती? अपने साथी अगले दुबे के साथ राकेश कनौजिया, Sea News Agra.